Physical Education से रिलेटेड Bped, Mped, BPE और बीपीईएस इन कोर्सेज को करने के लिए Government Added College बेस्ट रहेगा या प्राइवेट एडेड कॉलेज बेस्ट रहेगा, अर्थात सरकारी कॉलेज बेस्ट रहेगा या प्राइवेट कॉलेज बेस्ट रहेगा, यह क्वेश्चन अधिकतर छात्रों के मन में उपस्थित हो रहा है। और इन सब में सबसे बेस्ट कॉलेज कौन सा है, इन सभी प्रश्नों के उत्तर आज के video में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो नमस्कार दोस्तों, Total Physical Education इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। Physical Education से संबंधित सभी प्रकार की ताज़ा अपडेट प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, अगर आप Maharashtra State से Physical Education से संबंधित कोई भी कोर्स अर्थात BPE, Bped, Mped, BPES इनमें से कोई भी कोर्स अगर आप करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको Maharashtra State के अंतर्गत जितने भी कॉलेजेस हैं उन कॉलेज के बारे में जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, महाराष्ट्र में शारीरिक शिक्षा से संबंधित जितने भी कोर्स चलाए जाते हैं उन कोर्स को चलाने वाले कॉलेज दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो इसमें से पहला कॉलेज है सरकारी कॉलेज अर्थात Government Added College और दूसरा कॉलेज है दोस्तों प्राइवेट कॉलेज अर्थात प्राइवेट एडेड कॉलेज। अब इन दोनों में फ़र्क क्या है दोस्तों, यहाँ पे देखिए, सरकारी कॉलेज जो होता है वो गवर्नमेंट अर्थात सरकार का होता है, गवर्नमेंट के द्वारा उसको मान्यता प्राप्त होती है और इन कॉलेज में पढ़ाने, पढ़ाने के लिए जो टीचिंग स्टाफ होता है इनका वेतन अर्थात सैलरी गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाता है। और दूसरे प्रकार का कॉलेज है दोस्तों प्राइवेट कॉलेज अर्थात प्राइवेट एडेड कॉलेज। ये प्राइवेट कॉलेज होता है लेकिन यूजीसी का रिकग्निशन इन कॉलेज को होता है। तो प्राइवेट कॉलेज का जो टीचिंग स्टाफ होता है, ये प्राइवेट कॉलेज का टीचिंग स्टाफ का वेतन ये प्राइवेट कॉलेज के मैनेजमेंट के द्वारा दिया जाता है। तो ये फ़र्क इन दोनों में होता है दोस्तों, लेकिन दोनों का महत्व एक जैसा होता है। दोनों प्रकार के कॉलेज जो Maharashtra State के अंतर्गत सद्य स्थिति में, वर्तमान स्थिति में जितने भी कॉलेज है, ये सभी कॉलेज यूजीसी के द्वारा रिकॉग्नाइज है, एनसीटीई का उनको रिकॉग्निशन है और यूजीसी के द्वारा इनका वेरिफिकेशन हुआ है और सभी कॉलेज वैलिड है। ये सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पे ध्यान रखिएगा। दोस्तों, सरकारी कॉलेज अर्थात Government Added College में अगर आप एडमिशन करते हैं तो Government Added College की ये सभी विशेषताएं हैं, स्क्रीन पर आपके सामने प्रस्तुत है। सबसे पहले तो फीस बहुत ही कम होती है। जो गवर्नमेंट स्ट्रक्चर होता है, फीस का स्ट्रक्चर गवर्नमेंट ने जो निर्धारित किया होता है फीस का स्ट्रक्चर, उसी स्ट्रक्चर के अनुसार फीस लेनी पड़ती है, इसलिए फीस बहुत ही कम होती है। रोज़ाना कॉलेज में उपस्थिति अनिवार्य अनिवार्य होती है। यहाँ पे इस प्रकार के कॉलेज में रोज़ उपस्थित रहना अनिवार्य होता है और Government Added College से प्राप्त डिग्री पूरे भारत में वैलिड होती है। गवर्नमेंट की डिग्री होती है, इसलिए यहाँ पे ये डिग्री पूरे भारत में वैलिड होती है। महाराष्ट्र के टॉप के Government Added College कौन से हैं, इससे संबंधित video ऑलरेडी बनाया गया है दोस्तों। उस video की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, वहाँ पे आप विजिट करके टॉप के Government Added College कौन से हैं उन सभी कॉलेज की लिस्ट आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक को क्लिक करके आप देख सकते हैं।
दोस्तों, अगर आप प्राइवेट एडेड कॉलेज में एडमिशन करना चाहते हैं तो प्राइवेट एडेड कॉलेज का कॉलेज की विशेषता कुछ इस प्रकार से। सबसे पहले फ़ीस गवर्नमेंट कॉलेजों की तुलना में ज़्यादा होती है। ज़ाहिर सी बात है दोस्तों, प्राइवेट एडेड कॉलेज का अपना एक फ़ीस का स्ट्रक्चर होता है, उनका खुद का फ़ीस का स्ट्रक्चर होता है, इसलिए वे अपनी स्ट्रक्चर फ़ीस स्ट्रक्चर के अनुसार स्टूडेंट से फ़ीस लेती है, इसलिए गवर्नमेंट कॉलेज की तुलना में इनकी फ़ीस थोड़ी ज़्यादा होती है। दूसरा पॉइंट है, रोज़ाना कॉलेजों में उपस्थिति का बंधन नहीं होता। जिस प्रकार से गवर्नमेंट कॉलेज में आपको रोज़ाना उपस्थित रहना है, उस प्रकार से प्राइवेट एडेड कॉलेज में आपको रोज़ाना उपस्थित रहना नहीं है या फिर रहने का बंधन नहीं है। आप कॉलेज प्रबंधन से बात करके आप अपनी इच्छा के अनुसार या अपनी सुविधा के अनुसार कॉलेज में उपस्थित रह सकते हैं। तीसरा पॉइंट है, प्राइवेट एडेड कॉलेजों से प्राप्त डिग्रियाँ गवर्नमेंट कॉलेज की डिग्रियों की तरह संपूर्ण भारत में वैलिड होती है। बहुत से छात्रों के मन में डाउट है, सरकारी कॉलेज की डिग्रियाँ वैलिड है और प्राइवेट कॉलेज की डिग्रियाँ वैलिड नहीं है। तो दोस्तों, मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा, Maharashtra State के अंतर्गत जितने भी फेक कॉलेज थे, जितने भी फेक प्राइवेट कॉलेज थे, वे सभी कॉलेज बंद किए गए गवर्नमेंट के द्वारा। इसलिए वर्तमान में जितने भी कॉलेज अभी अवेलेबल है Physical Education सेक्टर के अंतर्गत, वे सभी कॉलेजेस एनसीटीई से अप्रूव्ड है और उनका यूजीसी से मान्यता प्राप्त है। इसलिए आपको डरने की ज़रूरत नहीं। जिस प्रकार से Government Added College की डिग्रियाँ वैलिड होती है, उसी प्रकार से वर्तमान में जितने भी प्राइवेट एडेड कॉलेज है उन सभी से आ, सभी की डिग्रियाँ भी पूरे संपूर्ण भारत में इक्विवेलेंट गवर्नमेंट कॉलेज जैसी इक्विवेलेंट वो वैलिड है। इसलिए आपको प्राइवेट एडेड कॉलेज से डरने की ज़रूरत नहीं है। प्राइवेट एडेड कॉलेज भी Government Added College के जैसे ही इम्पोर्टेंस रखते हैं। महाराष्ट्र में टॉप के Physical Education के कॉलेज कौन से, इससे संबंधित video की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, वहाँ पे आप विजिट करके महाराष्ट्र के टॉप Physical Education college से संबंधित जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।